विविद भारती आपका भी रेडियो से गहरा तालुक है जी ममता जी मैं वैसे तो आज से करीब एक दस साल पहले भी यहाँ आया था और विविद भारती से इसलिए एक आत्मियता बहुत सा बना रहता है क्योंकि मुझे लगता है बच्पन से जब मेरे पिता जी आर्मी में थी आपको अच्छा लग रहा है विविद भारती के स्टूडियो में आकर और हमें अच्छा लग रहा है एक साहितिकार से बाचीत करते हुए तो हम जाना चाहते हैं कि यह कलम की शुरुवात कैसे हुई आपके लिखने की शुरुवात कैसे हुई पहली बार कौन सी विधा में आपने कदम बढ़ाया था कहानी या कविता की ओर जी मैं पहली बार मेरा जो रुजान रहा ममता जी वो कहानी की तरफ ही रहा, मैं दरसल चंडीगड में पढ़ता था एक कॉलेज में, सेक्टर 11 में कॉलेज है, जिसने बहुत बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज पैदा की हैं, और उस कॉलेज की पत्रिका होती थी, उस पत्रिका में मेरी कुछ कहानी चैनित हुई और चपी, त और पुरसकार मिला आपने कहा, तो हमारे जहन में के बात है कि पुरसकार आपको आगे चल कर भी मिला आपके लेखन के लिए हमाचल प्रदेश सरकार की ओर से कहानी संग्रा बंद दर्वाजे की लिए, इसकी बारे में बताई है हमारे शोताओं को, यह पुरसकार का नाम है पंडित चंदरधर शर्मा गुलेरी पुरसकार साहित्य के लिए यह हमारे हमाचल सरकार का सवरोच पुरसकार है और यह मुझे 2007 में मिला था कहानी संग्रा के लिए यह मेरा जो साहित्य में योगदान के लिए और कौन-कौन से कहानी संग्रा है आपके बतागा अब तक ममताजी मेरे चार कहानी संग्रे आये हैं जिसमें से पहले बहुत पहले एक टापू कहानी संग्रे आया था उसके बाद ये बंदर वाजे आया उसके बाद फालतू के लोग एक आया और जिसकी कहानी अभी सबी परतिश्चित पत्र पत्रकाओं में चपती रही और व कि यह कुई कहाणी है हाँ वो कहाणी है या कहाण से पतेर केमें चुपई थी इसके बारे में आप परिशित हैं क्योंकि वो देश की पतेशित पत्रिका रही शायद 2016 मों काहा नम थे विदाईय बियला विदाई बिला कहानी के चपने के बाद पूरे देश में काफी ज़दा इसके पर डिस्कोर्स शुरू हुआ और बहुत लोगों ने मुझे फोन की एसमेस किया और इस कहानी में ये है कि हमारे पहाड़ों में एक परंपरा होती है कि जो बुजर्ग होती है उनको लगता है कि हमारी मृत्यू के बाद के संसकार जो है वो शायद हमारे जो परीजन है वो उसको उस ढंक से नहीं कर पाएंगे उस सम्मान पूर्वक नहीं कर पाएंगे जैसे वो चाहते हैं तो विदाई बिला में एक बुड़ी औरत है जो शायद असी 90 साल की है और वो उसके बाद के संसकारों के संत्यारी पहले से ही शुरू कर देती है और उसमें वो घर से लकडियों का परबंद कर रही है और जो पैसे का प्रबंद कर रही है और बहुत सी चीसा जो समान का प्रबंद कर रही है तो मुझे लगता है कि इस कहानी ने हमारे जो पाठक हैं बड़े पाठक वरको की समवेदना को जखजोरा उनको लगा कुछ नई सी बात है कि शायद ऐसा हो रहा है तो ये बुजर्गों के मन में होता है हमारे खात और पे पाड़ी लाकों में कि उनका मान समान रहे तो ऐसा कुछ लोगों में है ये प्रंपरा रही है तो इस कहानी ने काफी चर्चित रही मौन से संबाद ये आपका उपन्यास है अक्सर जब कहानिया लिखते हुए एक कहानिकार के रूप में प्रतिष्ठित हो जाते हैं साहितिकार तो उनसे ये उमीद की जाती है कि आप उपन्यास लिखे तो आपको भी किसी ने ऐसी प्रेड़ना दी किसी अन्य सहितिकार ने कि तुम अब उपन्यास लिखो अब उपन्यास कार के रूम में चर्चित हो जाओ तो वो कोई बात है तो बताईए हाँ उसमें ममता जी ऐसा है कि पहले तो मेरा एक उपन्यास लग उपन्यास चाह पाता उसको लगता कि वो वापिस शायद अपने घर नहीं जा पाएगा इतना दुर्गम क्षेतर है उसको पांगी बोलते हैं जो पांगी का इलाइका ये जम्मू किश्मीर चीन के बॉर्डर और इंसे लगता है बहुत ही दुर्गम क्षेतर है तो मुझे वहाँ आज से कोई 13-14 साल पहले जाने का मुखा मिला और मुझे लगा कि अगर मैं इसको ट्रेवल लॉक के रूप में या यातरा संस्पन लिकूंग तो शायद वो बात नहीं बनेगी तो मैंने इसको एक फिक्षन के रूप में इसको लिखा और उसमें ये बताने की कोशिश किये कि जो जब वहाँ 20-20 फुट बर पड़ जाती है तो वो बरफ के दुरान लोग कैसी दुश्वारियों में कितनी परिशानियों में अपनी जीवन को जीते हैं कितने मुश्कलाओं तुमें रहते हैं लेकिन वो जो छे मिने तक या आठ मिने तक वो रास्ता कटा रहता है बरफ के वज़ा से तब भी वो लोग कैसे उस जीवन को बड़े ही सहज रूप में लेते हैं और उसको बड़े अराम से उस जिंदिकी को वहाँ जीते हैं लेकिन वो जो तकलीफे हैं वहाँ के लोगे की उसकी पीडा को उनकी यंद्रना को उनको इसमें उकेरने का प्रयास में इस उपन्यास में किया है और इसको पसंद किया गया है बड़ा मुश्किल होता है यात्रा वृत्तान्त को fiction के रूप में ढालना कहानी के रूप में ढालना क्योंकि आपने आखों से देखा होता है उस सच को बार बार यही मन करता है कि इसको हम as it is लिखते लेकिन कहानीकार से उपन्यासकार से यह उमीद की जाती है कि सच को सच की बाया करें और कोई स्टना हो जो सच ना हो उसको सच की तरह बैा करें तो बड़ा मुश्किल होता है तो है मुश्किल पर विज्जय कैसे बाई है अब बता है कि स्टो टैलिंग जो है कहानी को बताना क कहना यह बड़ी और मुझे लगता है कि अगर मैं ठीक है जहां मुझे लगता है कि मैं यातरा संस्मन लिखने में सहज हूँ तो मुझे लग रहा है उस विश्य को मैं चुनूँगा जिसके किताब का मैं जिकर अपसे करूँगा जो भी मेरी कुछ दिन पहले चपी है या विमल राय पाथ लेक जब वहां जाते हैं तो वह बरफ में फस जाते हैं और उनको लगता है कि अब तो हम बापे हलिकॉप्टर के उड़ाने नहीं होती है हो नहीं हो रही हो नहीं हो रही हलिकॉप्टर से ही राफता रहता है और नहीं होने से उनको लगता है हलिकॉप्टर तो आएगा नहीं को के माधियम से चीजों को कहने का प्रयास करते हैं तो वह एक बड़ी एक उसमें अथन्टिसिटी या थोड़ा सा कुछ ऐसा बंद लगता है कि वह पाटर के मन को चूपाए और बड़ी खुशी होती है जब एक कहानी पूरी होती है एक उपन्यास पूरा होता है खासतोर से पढ़ते हैं और किन लेखकों से प्रेणा पाते हैं देखिए शुरू में तो क्या होता है कि जो मिलता था पढ़ लेते थे बच्च्पन में लेकिन बाद में मुझे जैसे चेकवें रश्यन राइटर नोंने बहुत परवावित किया दोस्तों वसकी हैं खास तोर पे हमारे वो वार एंड पीस के जो राइटर हैं तॉल्स्ट्रॉई लियो तॉल्स्ट्रॉई ने और प्रेम हिंद्ध अगर यहां बात करें तो जाधर मुझे जो जाधा परवावित किया तो मौहन राकेश की कहानियों ने बहुत किया क्योंकि वो कुल्लू में रहे कई बार कभी ड रसकिन बॉर्ण को भी पढ़ा है और मुझे लग रहा है कि लेखक बनने के लिए हमारे मन में यूद कंठा होती है कि हम रातों रात शायद एक बड़े लेखक बनने लेकर ऐसा होता नहीं है क्योंकि लेखन में चमत कार्नी होता उसके लिए बहुत लम्बी यातरा ताई कर संदर उसको और बहुतर लाने की कोशिश करता है और उसको लगता कि हमें बेटर इंसान कैसे बनना चाहिए ये साहिता से सिखाता है एक कठिन तपस्या के बाद ही लेखक बन पाता है गहरा रियाज करना पड़ता है ऐसा देखने से लगता है जरूर कि बड़ा आसान है लिखना अगर लिख सकता है तो हम भी लिख सकते हैं लेकिन मुश्किल बहुत होता है क्योंकि जो उस दौर से गुजरता है वही समझ सकता है कि आपके लेखन पक्ष की बाते हम कर रहे थे साहिती के पक्ष की बाते हम कर रहे थे आपने फिल्म समिक्षाएं भी बहुत सारी की है तो अपने फिल्म समिक्षा के सफर के बारे में थोड़ी जानकारी दीजिए हमारे शोताओं को शुक्री आपने बहुत ही महत्तुप के बारे में फिल्मों के बारे में इतनी ज़्यादा विस्तार से आपको जानकर यह प्राप्त होती हैं तो मैं लोगों से फिल्मों की बातें करता रहा लोग मुझे कह रहे थे आप यह पागल हो गया आदमी मैं दो साल पहले जब मोंभई आया था तो मैं ज़े मिमलरायस साब के बेटे ज़ Ein suicide मिलने के मौदा मैं झाल है और मैंने कि मैं उनके फिल्मों का बच्चपन से लेकर बहुत बड़ा फैन रहा हूं और मुझे उनके उपर लिखना है तो मैं उनके मिला फिन मैं रफी साब के घर गया और मैं आर के स्टूडियो भी गया और बहुत से सुधरशन फाकिर वो कागज की कस्ची वो बारिश का पानी तो वो जगजी सिंग्ने जो गजलें गाई ही वो उनके नाम वो जलंदर के राने वाले थे फाकिर साब और उनसे भी मुझे 10-12 साल पहले मिलने का मौका मिला तो ऐसे सी ये लोग जो मेरी जिंदगी में आते गए मिलते गए मुझे लगा इन पर मुझे कलम चलानी चाहिए तो ये कभी-कभी मुझे ममता जी ऐसा लगता है कि आपके संस्मन आपकी कहानियों पर भारी पढ़ जाती है ऐसा होता है जैसे रविद्नर कालिया जी थे गालिव चुटी शराब उनकी जो किताब है वो उनकी कहानियों पर भारी है तो ऐसे ही क्या है कि संस्मन विदा ऐसी है वो आपके दिल के बहुत करीब होती है और उसमें बहुत करीब होती है और उसमें वो बहुत करीब होती है और उसको तो ये काफी संसमर्ण है जो मुझे लग रहा है ये लोगों ने बड़े पसंद किये हैं और ये किताब भी पसंद की जाएगी जी एक पक्ष और है आपके जिन्देगी का वो है संपाधन, संपाधन भी किया है आपने, एक मैगजिन भी आप निकाल रहे हैं, तो इसके बारे भी बताइए, वो एक पत्रिका थी, एक तीन मीने में, छे मीने में एक अनियत काली रूप से चपती रही, इसका नाम है इरावती, इरावती का बड़ी इं प्रियास किया और इसमें राश्टी इस्तर के और हिमाचल के दूसरे लेकों को स्थान मिला और उसमें उसका एक ऐसा सुरूफ बना कि लोगों ने इस पत्रिका को बहुत पसंद किया, तो इस पत्रिका के महाद्यम से 50 से जज़ादा में नए लेकों की खोज की और उनको प मिलता है, क्योंकि अक्सर ने लेकों को अपनी पहचान बनाने के लिए बड़ी मुश्किलात आती है, उन्हें जल्दी से कोई ये होता है कि इनके बारे में कोई जानकारी नहीं है, तो कोई भी संपादक रिस्क नहीं लेना चाहत चाहते के लिए, तो ये बहुत अच्छी आपके लिए बहुत सारी बढ़ाई, और संपादन भी किया है, आपने समिक्षाएं भी की है, कहानिया भी लिखी है, यात्रा बृतांत भी लिखे है, तो ये सारी विधाएं है, इन विधाओं में से आपकी प्रिय विधा कौन सी है? कहना मुझकिल है, लेकिन मुझे ज़्यादा तो कहानियां पर ही मेरा मुझे लग रहा है, कहानी पर मेरा जो फोकस है, जो केंदर विंदू है, वो यही है कि पास-पास के जो महौल है, उसमें कई कहानिया रोज ही मिलती रहती हैं आपको, आपके घर में कहानिया हैं, घर के ज्यादा जो मन लगता है, वो कहानी लिखन में लगता है राजेंद्र राजन जी विविद भारती के स्टूडियो में आप आए और साहित्य से जुड़ी फिल्म समीक्षा से जुड़ी तमाम बातें शेयर की साजा की हमें बड़ा अच्छा लगा आपका बहुत बहुत शुक्रियादा कर रहे हैं बहुत दिन्यवाद ममता जी आपने मुझे एक बहुत सुनेरी मौका दिया, शुक्रिया नमस्कार